Hello everyone, welcome back to my new video. So कैसे हैं आप सब? I hope आप लोग बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे। सो, इस वीडियो में मैं आपको glowingmakeup के एट ऐसे रूल बताने वाली हूँ जिसे फॉलो करके आप pro makeup artist बन सकते हैं और साथ ही मैं एक ब्राइडल का ट्यूटोरियल भी देने वाली हूँ। सो प्लीज़ वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक देखना, अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Rule number one is know your first.
So skin type.
आपको अपना स्किन टाइप पता होना चाहिए। स्किन टाइप ना टोटल फोर टाइप्स की होती हैं, normal skin, dry skin, oily skin and combination skin. तो यहाँ पे मैं अपनी सिस्टर का bridal makeup कर रही हूँ, उसकी स्किन ऑयली है।
Skin.
स्किन टाइप के अकॉर्डिंग ही आपको स्किन केयर करना है। जो भी मैं प्रोडक्ट यूज़ कर रही हूँ ना उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, you can check the product after watching the video. यहाँ पे मैंने jovees का क्लींजर लिया है जो कि ऑल स्किन टाइप है एंड काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव है। क्लींजर यूज़ करने के बाद मैंने यहाँ पे लेंस यूज़ किए हैं। मेकअप से पहले ही आपको लेंस यूज़ करना होता है, तो काफ़ी स्ट्रगल के बाद लेंस अप्लाई कर दिए थे। नेक्स्ट मैं biotique का cucumber toner यूज़ करूँगी। This is very effective for oily skin. और ड्राई स्किन के लिए आप biotique का हनी वाटर टोनर यूज़ कर सकते हैं, गुड वाइब्स का रोज़ ग्लो टोनर यूज़ कर सकते हैं। ये दोनों टोनर ड्राई स्किन के लिए काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव है एंड बजट फ्रेंडली है। नेक्स्ट मैं यूज़ करूँगी मॉइस्चराइजर। ऑयली स्किन है इसलिए मैंने Lakme की peach cream ली है। ये काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट है एंड लाइट वेटेड है। एंड ड्राई स्किन वाले गुड वाइब्स का rose hip hydrating moisturiser use कर सकते हैं, निविया का मॉइस्चराइजर यूज़ कर सकते हैं एंड डॉट एंड की का मॉइस्चराइजर भी यूज़ कर सकते हैं। Next rule number two is analyse the eye shape. तो यहाँ मैं सबसे पहले आईज मेकअप स्टार्ट करूंगी। आईज मेकअप स्टार्ट करने से पहले आपको देखना है कि आई शेप क्या है। तो आई शेप टोटल टेन टाइप्स की होती है। तो इसकी आईज राउंड आई शेप है। बिग और राउंड आई शेप में ना आपको डार्क कलर अप्लाई करने चाहिए। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे आई प्राइमर यूज़ किया है, उसके बाद मैंने कंसीलर लिया है, पूरी आईलिड पे अच्छे से इसको अप्लाई कर दिया है, इसको ब्लेंड करके लूज पाउडर अप्लाई कर दिया है। बड़ी और राउंड आईज पे ना हर तरीके के आईज मेकअप अच्छे लगते हैं और स्पेशली स्मोकी लुक तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। यहाँ पे मैंने एस क्यू का ट्रांसलूसेंट लूज पाउडर लिया है, दोनों आईज में पाउडर ब्रश की हेल्प से लगा के बेस को अच्छे से सेट कर दूंगी। इसके बाद मैं आईज मेकअप स्टार्ट करूंगी। इसके बाद मैंने shills का जेल लाइनर लिया है, ये टू इन वन, इसमें व्हाइट भी है और ब्लैक भी है। ब्लैक जेल लाइनर मैंने पूरे आई बॉल पे अच्छे से अप्लाई कर दिया है। जेल लाइनर ना बहुत जल्दी ड्राई हो जाता है, इसलिए इसे अप्लाई करते ही इसको ब्लेंड कर दे। तो मैंने क्रीज लाइन की साइड से सर्कुलर मोशन में इसे अच्छे से ब्लेंड कर दिया है। मेरी बहुत सारी क्लाइंट को ना स्मोकी लुक पसंद नहीं आता, उनको लगता है कि आंखें ना बहुत ज़्यादा काली हो रही हैं, तो ऐसा नहीं होता। पूरा आइज मेकअप होने के बाद ना ये बहुत अच्छा लुक देता है। जेल लाइनर को अच्छे से ब्लेंड करने के बाद ना मैंने मैट आई शेडो लिया है लहंगे की मैच का, उसे दोनों आइज़ में अच्छे से प्लेस कर दिया है। उसके बाद मैंने क्रीज लाइन से ही इसको सर्कुलर मोशन में ब्लेंड किया है। नेक्स्ट मैंने सेम कलर का शिमर आई शेडो लिया है, इसे अच्छे से प्लेस कर फ्लैट ब्रश की हेल्प से अच्छे से प्लेस कर दिया है और इसे भी मैंने क्रीज लाइन के यहाँ से ब्लेंड कर दिया है। नेक्स्ट मैंने न्यूड आई शेडो लिया है। आईज को प्रॉपरली स्ट्रेच करके क्रीज लाइन को क्रिएट किया है। क्रीज लाइन को ना प्रॉपरली ब्लेंड करना है, जितनी ज़्यादा ब्लेंडेड रहेगी उतनी ज़्यादा अच्छी दिखेगी। नेक्स्ट मैंने सिल्वर कलर का प्रेस ग्लिटर लिया है। फिंगर की हेल्प से डैप डैप करके उसे पूरी आईलिड पे अच्छे से अप्लाई कर दिया है। इसके बाद मैं लैशेस को अप्लाई करूंगी। यहाँ पे मैंने फाइव डी आई लैशेज लिए और उससे पहले मैं मस्कारा अप्लाई कर लूँगी। यहाँ पे मैंने मेबलिन का मस्कारा लिया है। आइज़ मेकअप की तुरंत बाद ही मस्कारा अप्लाई कर देना चाहिए, क्योंकि आई शेडो जो भी फॉल हुआ होता है ना लैशेस पे, वो पूरा क्लीन हो जाता है। लैशेज अप्लाई करने के बाद ना आइज़ को थोड़ी देर क्लोज रखना चाहिए। Rule number three is select primer according to the skin and season. आपकी स्किन ड्राई है तो ऑयल प्राइमर यूज़ करें, ऑयली है तो जेल बेस्ड प्राइमर यूज़ करें एंड नॉर्मल है तो आप कोई भी प्राइमर यूज़ कर सकते हैं। कॉम्बिनेशन है तो भी आप जेल प्राइमर ही यूज़ करें। यहाँ पे इसकी स्किन ऑयली है लेकिन फिर भी मैंने ऑयल प्राइमर यूज़ करा है। उसका रीज़न ये है, अभी विंटर का सीजन है तो सबकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाती है, इसलिए मैंने ऑयल प्राइमर यूज़ किया है। प्राइमर जो है ना पूरे मेकअप की जान होती है। आप जितना अच्छा प्राइमर यूज़ करोगे ना आपका बेस उतना ज़्यादा अच्छा आएगा। Rule number four is apply corrector to the right place. अगर आपके फेस पे रेड कलर के एक्ने है ना तो उस कंडीशन में ग्रीन कलर का करेक्टर यूज किया जाता है। डार्क सर्कल है और फेस पे कहीं भी डार्क एरिया है तो वहाँ पे ऑरेंज कलर का करेक्टर यूज किया जाता है। फेस पे डार्क स्पॉट्स है तो उस कंडीशन में पीच कलर का कलर करेक्टर यूज किया जाता है। डार्क सर्कल बहुत ज्यादा ब्लैक है तो उस कंडीशन में रेड कलर का करेक्टर यूज किया जाता है। Rule number five is choose foundation according to the skin tone. Foundation को हमेशा अपने स्किन टोन के अकॉर्डिंग ही चूज करना चाहिए। यहाँ पे मैंने forever52 के दो शेड लिए हैं, एक सबसे डार्क है और एक सबसे लाइट है। इन दोनों को मैंने मिक्स एंड मैच करके परफेक्ट स्किन टोन का फाउंडेशन बना दिया। वेट ब्यूटी ब्लेंडर लेके मैंने पूरे फाउंडेशन को अच्छे से ब्लेंड कर दिया। नेक्स्ट मैंने पैक का हाईलाइटर लिया है, ब्रश की हेल्प से पूरा अंडर आई मैंने कवर कर लिया है। आप ब्राइडल के कभी भी मेकअप करते हो ना तो पूरा अंडर आई कंसीलर से कवर कर लेना चाहिए। इसके बाद फोरहेड पे, नोज पे और पूरे माउथ एरिया को मैंने कंसीलर से कवर कर लिया है और इसे वेट ब्यूटी ब्लेंडर से अच्छे से ब्लेंड कर दिया है। कंसीलर और फाउंडेशन को ब्लेंड करने के बाद मैं थोड़ी देर इसे ड्राई कर लूंगी। उसके बाद मैं नेक्स्ट स्टेप शुरू। Rule number six is do contouring according to the face shape.
करूँगी।
Face के शेप ना टोटल सिक्स टाइप के होते हैं, तो यहाँ पे इसका फेस शेप जो है ना वो स्क्वायर है, इसलिए मैं चीक्स पे, फोरहेड पे, जॉ लाइन पे कॉन्टोरिंग करूंगी।
तो
और जैसे कि आप देख सकते हैं कि नोज पे बिल्कुल भी नीड नहीं है कॉन्टोरिंग करने की, तो मैं वहाँ कॉन्टोरिंग नहीं करूंगी। इसके बाद लिया है मैंने इनसाइट का एच डी लूज पाउडर। ये लूज पाउडर काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, बजट फ्रेंडली है एंड काफ़ी अच्छे से बेस को बेक कर देता है। मैं पूरे फेस पे इसे डैप डैप करके बेस को अच्छे से सेट कर दूंगी। लूज पाउडर अप्लाई करने के बाद जो बेस का जो लुक आता है ना वो जस्ट वाव वाला लुक होता है। इसके बाद मैंने ब्लशर अप्लाई किया। इसके लिए मैंने मिस रोज़ की ब्लश पैलेट लिया है, ब्लश लिया है, डैप डैप किया है और सर्कुलर मोशन में उसे अच्छे से ब्लेंड किया है। नेक्स्ट मैंने पैक का न्यूड काजल लिया है। वैसे तो राउंड और बिग आइज पे ना ब्लैक काजल अप्लाई करना चाहिए, लेकिन यहाँ पे इसकी डिमांड थी इसको न्यूड काजल ही अप्लाई कराना है, इसलिए मैंने न्यूड काजल अप्लाई किया है और अंडर आई को अच्छे से ब्लेंड कर दिया है। एंड में मैं अप्लाई करती हूँ हाईलाइटर। हाईलाइटर के लिए मैंने एनी लेडी की पैलेट ली है। इसे पहले मैंने डैब डैब करके चीक बोन पे लगाया है, उसके बाद अच्छे से ब्लेंड आउट कर दिया है। चीक बोन के बाद फोरहेड पे, नोज पे और अपने आईज के ना इनर कॉर्नर पे भी थोड़ा सा हाईलाइटर अप्लाई कर लेना चाहिए, उससे आईज मेकअप और भी ज़्यादा अच्छा लगता है। इसके बाद मैंने स्विस ब्यूटी का आईब्रो फिलर लिया और दोनों आईब्रोज को अच्छे से फिल कर दिया। नेक्स्ट रूल नंबर सेवन है select lipstick according to the dress and eyes makeup. अगर आपने आईज मेकअप थोड़ा बोल्ड और डार्क दिया है तो इस कंडीशन में लिपस्टिक थोड़ी लाइट वेटेड ही होनी चाहिए। यहाँ पे मैंने मार्स की लिप पैलेट ली है एंड ये लिप पैलेट बहुत ज़्यादा अमेजिंग है, तो इसमें से मैंने शेड लिया है, पिंक कलर का लाइट शेड है, उसे अप्लाई किया है। Rule number eight, use high quality makeup fixer. यहाँ पे मैंने forever52 का मेकअप फिक्सर यूज़ किया था, बट मैं वो वीडियो शूट करना बिल्कुल भूल गई, तो उसके लिए I am so sorry. Makeup fixer जो है ना वो आपको अच्छी कंपनी का यूज़ करना चाहिए। अगर आप लो उसका यूज़ करोगे ना तो आपका जो मेकअप है ना वो थोड़ा सा पैची सा और डार्क सा दिखने लगेगा। तो इसलिए यहाँ मैंने forever52 का यूज़ करा है, वो मेकअप फिक्सर बहुत ज़्यादा अच्छा है। उसे अप्लाई करने के बाद ना मेकअप इतना शाइनी एंड ग्लो करता है। तो ये है पूरा फाइनल लुक एंड कमेंट में बताना गाइस कि आप लोगों को कैसा लगा, मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा। ऐसे ही अमेजिंग मेकअप देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दे, वीडियो को लाइक करें, कमेंट में बताएं। बाय, मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में।